हम अपने सेशन को कह रहे हैं, यात्रीगण कृपया ध्यान दें। और ध्यान दें किस बात का कि ये चुनावी साल है, ये साल तो अच्छी खबरों से भरा ही रहेगा पीयूष जी।
मुझे लगता है अभी तक आपने महसूस किया होगा कि ये एक सरकार है जो आधारभूत बदलाव में विश्वास रखती है। हमने विकास की श्रृंखला को तेज गति दी है भारत में, विकास को ईमानदार बनाया, विकास को सबके लिए लाभ हो ऐसा बनाया, सबका साथ सबका विकास हमारी सरकार की मूल भावना रही है। और मैं समझता हूँ आप हाल के भी दिनों में देख लो, हमने ऐसे निर्णय लिए हैं जो देश हित में है, जनहित में है। चुनाव के हिसाब से निर्णय लेने का काम माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने नहीं किया है।
क्या यही हो गया इन चुनावों में जिसमें तीन राज्य हाथ से चले गए?
अलग-अलग चुनाव में परिस्थितियां होती है। वैसे देखें तो कोई बहुत ज़्यादा फटकार भी नहीं दी है जनता ने। मध्य प्रदेश में तो लगभग थोड़ा ज़्यादा ही वोट मिले हमें, पर स्वाभाविक है कि हमारी सरकारें नहीं बनी तीनों में, हम उसको स्वीकार करते हैं, जनता का निर्णय है, उस पर समीक्षा भी कर रहे हैं और उसमें से जरूर अगर कुछ कोर्स करेक्शन के सुझाव आते हैं, आपके माध्यम से आते हैं, जनता हमें देती है, तो उसके लिए सरकार तत्पर है। हाँ, इट्स एन ओपन, पूरी खुली सरकार है जिसमें विचारों का आदान प्रदान लगातार लगा, चलता रहता है।
हम उन चुनावों पर आते हैं, लेकिन उससे पहले आपके मंत्रालयों की बात मैं आपसे पूछना चाहूँगी। हालाँकि ये थोड़ा रिस्की है क्योंकि आप सरकार के फाइव स्टार मिनिस्टर्स में से एक हैं जिनके लक्ष्य अधिकतर अभी तक आपने हासिल कर लिए हैं, इसलिए जो हासिल लक्ष्य हैं वो तो चलिए वो मालूम है, लेकिन जो नहीं हासिल हुए हैं उनमें एक Bullet Train को मानते हैं? क्या आपने सोचा था इसी कार्यकाल में करना है या
नहीं? Bullet Train का तो बड़ा निर्धारित समय है। आपकी जानकारी के लिए, Bullet Train दुनिया में जब नॉर्मली किधर भी लगी है और ख़ासतौर पे पहली बार लगी है तो आठ से दस वर्ष लगते हैं। और भारत में तो हमने जो लक्ष्य रखा है कि पाँच साल में 2023 तक Bullet Train बनाना, ये जापानीज भी इसके लिए तैयार नहीं थे। बड़ी मुश्किल से उनको समझाया कि भारत अब बदल गया है, अब भारत में समय सीमा के हिसाब से प्रोजेक्ट लगते हैं। और उनका तो मानना था कि 2023 भी बहुत एग्रेसिव टारगेट है, पर मैं मानता हूं कि हम 2023 तक शत प्रतिशत Bullet Train भारत में ले आएँगे मुंबई से अहमदाबाद तक। वास्तव में हम अगस्त 2022 तक, जब 75 वर्ष भारत के पूरे होते हैं, एक सेक्शन उसके पहले शुरू करना चाहते हैं। एक प्रकार से लोगों को स्वाद आना शुरू हो कि आगे चल के ये जो high speed rail, semi high speed rails, इसमें जो सफर होगा वो कितना सुगम होगा।